ओम शांति। आज 24 दिसंबर 2021 आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। मीठा मीठा बाबा कहते मीठे बच्चे, बाप तुम्हें स्मृति दिलाते हैं। बाप तुम्हें स्मृति दिलाते हैं, तुम पावन थे, फिर चौरासी जन्म लेते लेते बन गए हो। अब फिर से पावन बनो। प्रश्न, बेसमझ से समझदार बनने के लिए, बनने वाले बच्चों से बाप कौन सी बात पूछकर किस पुरुषार्थ की राय देते हैं? पहले पूछते हैं, फिर कौन से पुरुषार्थ की राय देते हैं? दो बातें बतानी है। बेसमझ से समझदार बनने वाले बच्चों, बाकी बच्चों ने जो बेसमझ से समझदार बनने वाले बच्चे हैं, उनसे बाप कौन सी बात पूछते हैं, फिर किस पुरुषार्थ की राय देते हैं। बच्चे, हमने तुमको कितना धन दिया था पांच हजार साल पहले, ठीक है, तुम्हारे पास अनगिनत धन था, फिर तुमने इतना सब कहाँ गंवाया? तुमने तुमने इतना इंसॉल्वेंट कैसे बन गए तुम? क्यों दिवाला निकाला अपना? कैसे दिवाला निकला आपका? भारत जो सोने की चिड़िया था वो ऐसे कैसे बन गया? अब बाप राय देते हैं, बच्चे फिर से पुरुषार्थ करो, राजयोग सीखकर तुम स्वर्ग के मालिक बनो। राजयोग सीखो और स्वर्ग के क्या बन जाओ। ओम शांति। बच्चे यहाँ किसको याद करते हैं? बच्चे यहाँ किसको याद करते हैं? अपने बेहद के बाप। वे कहाँ है? वो बेहद का बाप कहाँ है? उनको पुकारा जाता है ना, पतित पावन आओ, आकर हमको पावन बनाओ। आजकल संन्यासी भी कहते हैं पतित पावन सीताराम, अर्थात हम पतितों को पावन बनाने वाले आओ। ये तो बच्चे समझते हैं पावन नई दुनिया सतयुग को, पतित पुरानी दुनिया कलयुग को कहा जाता है। अभी तुम बैठे हो कलयुग के अंत में, इसलिए पुकारते हैं बाबा आकर हमको पतित से पावन बनाओ। हम कौन हैं? अहम आत्मा।
आत्मा को ही पावन बनना है। आत्मा पवित्र बनती है तो फिर शरीर भी पवित्र मिलता है। आत्मा पतित तो फिर शरीर भी पतित है। ये शरीर तो मिट्टी का पुतला है। आत्मा तो अविनाशी है। आत्मा इन आर्गन्स द्वारा कहती है, पुकारती है, हम बहुत पतित बन गए हैं, हमको आकर पावन बनाओ। बाप पावन बनाते हैं, पांच विकारों रूपी रावण पतित बनाते हैं, पावन सतयुग को और पतित कलयुग को कहा जाता है। अभी तुमको बाप ने स्मृति दिलाई है, तुम पावन थे, फिर ऐसे ऐसे चौरासी जन्म लिए हैं। अभी बहुत जन्मों के भी अंत में हो, अभी बहुत जन्मों के अंत के भी अंत में हो। चौरासी जन्म पूरे हुए हैं। ये तो मनुष्य सृष्टि रूपी झाड़ है, मनुष्य सृष्टि रूपी झाड़ है। मैं इनका बीज रूप हूं। मुझे बुलाते हैं, हे परम पिता परम आत्मा। जो गॉड फादर, लिबरेटर और गाइड भी है, हर एक अपने लिए कहते हैं मुझे छुड़ाओ, छुड़ाओ भी और पंडा बनकर शांति धाम ले जाओ। संन्यासी आदि भी कहते हैं स्थायी शांति कैसे मिले। अब शांति धाम तो है मूल वतन, जहां से फिर आत्माएं पाठ बजाने आती हैं, वहां सिर्फ आत्माएं हैं, शरीर नहीं है। आत्माएं नंगी अर्थात शरीर बिगर रहती हैं। वे है शांति धाम अथवा निर्विकारी दुनिया, जहां आत्माएं रहती हैं। बच्चों को सीढ़ी पर भी समझाया है कैसे हम सीढ़ी नीचे उतरते आए, हम सीढ़ी नीचे उतरते आए। चौरासी जन्म लगे हैं, एक जन्म दो जन्म की बात नहीं, ये चौरासी जन्म है मैक्सिमम। अच्छी तरह स्पष्ट कर रहे हैं ना, मैक्सिमम चौरासी जन्म है। फिर कोई एक जन्म भी लेते हैं, क्योंकि इतनी बार चौरासी जन्म बोल दिया तो सारे समझ लेते हैं कि हमारे भी चौरासी जन्म होंगे। परंतु इस लाइन को बाबा ने यहाँ आकर क्लियर कर दिया कि ये चौरासी जन्म है मैक्सिमम। फिर कोई एक जन्म भी लेते हैं, एक से चौरासी तक है भाई, किसी के दो, चार, दस, पचास, चालीस, अस्सी, पचासी, ठीक है ना, चौरासी, पचासी नहीं हो सकते, चौरासी तक। अभी बाप कहते हैं मैं आया हूं पावन बनाने। बच्चे चिट्ठी लिखते हैं तो एड्रेस लिखते हैं Shiv Baba care of Brahma Baba. Shiv Baba है आत्माओं का बाप और ब्रह्मा को कहा जाता है आदिदेव, आदम, एडम, दादा, ठीक है कहने अलग अलग दादा में बाप आते हैं, कहते हैं तुमने मुझे बुलाया है, हे पतित पावन आओ, हे पतित पावन आओ। आत्माओं ने इस शरीर द्वारा बुलाया है, मुख्य है तो आत्मा ना। ये है ही दुख धाम। यहाँ दुख तो अचानक बैठे बैठे अकाले मृत्यु भी हो जाती है, अकाले मृत्यु भी हो जाती है। छोटे बच्चे भी मर पड़ते हैं, सतयुग में अकाले मृत्यु कभी होती नहीं। वहां ऐसी कोई बीमारी आदि नहीं होती। नाम ही है, क्या नाम है? स्वर्ग। वहां कैसे बीमारी हो जाएगी भाई? कितना अच्छा नाम है, नाम कहने से ही दिल खुश हो जाता है। सतयुग हेवन पैराडाइज क्रिश्चियन भी कहते हैं, चाहे सतयुग कहो, हेवन कहो, पैराडाइज कहो। क्रिश्चियन भी कहते हैं क्राइस्ट से तीन हजार साल पहले पैराडाइज था। यहाँ भारतवासियों को तो ये पता भी नहीं है कि स्वर्ग भी था, क्योंकि उन्होंने बहुत सुख देखा तो दुख भी बहुत देख रहे हैं। जिन्होंने सुख बहुत देखा तो दुख भी उनको बहुत देखने को मिलेगा। जिन्होंने सुख कम देखा तो उनको दुख भी कम मिलेगा। क्योंकि हर आत्मा को आधा समय सुख आधा समय दुख मिलना है। परंतु जो सतयुग में आ गए चार हजार नौ सौ साल के, नौ सौ उनचास साल के लिए, चार नौ सौ निन्यानवे साल के लिए, उनके लिए तो ढाई हजार साल का दुख और ढाई हजार साल का सुख हो गया। और जो आया सिर्फ एक साल के लिए उसको छह महीने सुख और छह महीने दुख।
पर बाबा अब पहले तो ऐसे कहते थे फिर आधा सुख आधा दुख को तो मजा ही खराब होता है। ज़्यादा सब
जो आधा जो आधा दुख है ना, वो एकदम दुख नहीं होता, वो
वन फोर्थ होता है बस।
हाँ
धीरे धीरे जाकर लास्ट में जाकर जब ये
भाई, आपने ज्यादा सुख देखा तो दुख भी तो बाबा कह रहे हैं कि ज्यादा देखा ना।
हाँ सब कुछ टाइम जो ज्यादा।
अब, अब कोई, कोई ना एक हजार साल के लिए आया है तो उसकी ढाई सौ साल सतो प्रधान अवस्था है, और जो पांच हजार साल के लिए आया है उसका साढ़े बारह सौ साल सतो प्रधान अवस्था है।
हम्म। नहीं बाबा फिर भी कहते हैं कि फिफ्टी परसेंट दुख और।
तो फिर फ़ायदा ही क्या?
आप लाइन नहीं
मतलब वो ना वन
जो है ज़्यादा
समझे, लाइन दोनों है। देखिए बात समझिए कि आपको सुख ज्यादा मिला क्योंकि आप पहले आ गए, जो पहले पहले आ गया उनको सतयुग भी मिला, त्रेता भी मिला, उनको सुख मिल गया। अब जो आया द्वापर में, जो द्वापर में आया तो आप भी द्वापर में आए, आपको द्वापर से साढ़े बारह सौ साल तीसरी स्टेज मिलनी है और उसको, उसको पहली स्टेज मिलनी है सिर्फ साढ़े, साढ़े बारह सौ, सवा छह सौ साल, और सवा छह सौ साल में वो द्वापर वाली आपके साथ ही नीचे आ जाएगा, तो उसको सुख तो थोड़ा सा ही मिला ना, और उसने वो सतयुग त्रेता वाला सुख तो देखा ही नहीं कि होता क्या है, क्योंकि उसका सुख शुरू ही कहाँ से होता है, पचास से शुरू होता है।
उसको पहले।
जब आप पचास पर आ गए उसका तो पचास वाला सुख वहीं से शुरू हो रहा है, क्योंकि वो आई, आई रजो में रहा है ना, तो रजो में नहीं तमो में आ रहा है, सतो रजो तमो में आ रहा है, वो आ ही तमो में रहा है, उस जो जिस स्टेज पर आ रहा है उसको वो सतयुग वाला सुख तो मिलने वाला ही नहीं है ना।
हम्म। भैया आप सही कह रहे हो, लेकिन ये वो लाइन कह
और बात हमारा पॉइंट ऑफ़ व्यू अलग है,
नहीं समझ में आना चाहिए ना। हाँ जी,
नहीं, ये बाबा एक लाइन बोलते हैं कि अगर ज्यादा दुख हो तो मजा ही ना आए, अगर आधा आधा दुख और आधा सुख हो तो वन फोर्थ दुख होता है।
कोई बात नहीं, आप कोई बात
वो जो वो बात आप वही तो मैं बता रहा हूँ, उसी बात को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बाबा ने कहा आपको सुख ज्यादा मिलता है, सतयुग त्रेता वाला सुख जो आई ही आत्मा द्वापर में, उसको तो वो मिला ही नहीं ना। आप भी पचास परसेंट पर आ गए, आपके पास पचास परसेंट वाला सुख मिल रहा है, वो पचास परसेंट वाली आत्मा आई अब रही है, उसको कोई सौ परसेंट वाला सुख थोड़ा मिलेगा, उसको सुख पचास परसेंट वाला ही मिलेगा, ठीक है कि नहीं।
हाँ, आप
और जो आत्मा आई जो है ना कलयुग में रही है, तो उसको सुख जब आप भी पच्चीस पर आ गए, वो पच्चीस वाली आत्मा आई, अब उसको पच्चीस वाला सुख ही उसके लिए सौ परसेंट सुख है, सतो प्रधानता है।
उसके लिए वही सौ परसेंट।
क्योंकि उसको तो उस सुख का पता ही नहीं है ना, तो उसके लिए तो वो
हाँ, उससे पहले वाले सुखों का उसे पता ही नहीं है।
उसके लिए उसके लिए हाँ।
तो ये जो सुख आपने लिए वो आपने लिए, उन्होंने नहीं लिए, बात समझनी है।
नहीं,
परंतु आपके जो सुख का लेवल है वो स्लो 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 नीचे आता है, परंतु उनका जो लेवल है वो फास्ट स्पीड से।
उनका जल्दी जल्दी।
अब जो एक साल के लिए आया उसने एक साल में चार स्टेजेस पार कर दी, हो गया काम उसका एक ही साल के अंदर।
परंतु मतलब सुख जिसने जो जितना पहले आया तो दुख भी तो उसको ज़्यादा लगता है ना। जिसने सुख ज़्यादा देखे हैं तो उनको दुख भी तो ज़्यादा।
हाँ इसलिए थोड़ा सा दुख भी हाँ ज़्यादा लगेगा।
अब वो फील कैसे करता है, वो उसके कर्मों का अकाउंट, उसका रोल पर निर्भर करेगा। पहले पैराडाइज था, यहाँ भारतवासियों को तो ये पता भी नहीं है, क्योंकि उन्होंने बहुत सुख देखा है, तो दुख भी बहुत देख रहे हैं। सुख बहुत देखा है, उनको दुख भी बहुत देख रहे हैं, तमो प्रधान बने हैं,
अब जैसे भैया बाहर की कंट्रीज़ हैं, इतनी साफ़ सुथरी, इतनी मतलब वहाँ पर सुख सुविधाएँ, सब कुछ इतना अच्छा अच्छा सा है इंडिया के मुकाबले। फ़र्क तो पड़ता ही है ना उस चीज़ का, क्योंकि वो कंट्रीज़ बाद में आई है।
बाद में आई हैं वो तो सुखी नहीं है। बोला आप किसी भी देश में जाके देख लो, कोई सुखी नहीं है।
कंफर्ट है पर पीस नहीं।
सुखी तो हाँ कंफर्ट है।
हाँ, कंफर्ट क्या है,
वो तो फिर इंडिया में भी नहीं है भैया।
कहीं भी नहीं है। वो तो पूरी धरती पर एक ही बात है।
हाँ वो तो इंडिया में भी नहीं है।
ये तो केवल हमारे सोचने की बात है कि भी हमारे पास वो है, ऐसा कुछ नहीं है। वहाँ पर भी जो यहाँ की दुर्दशा में जीने वाले लोग हैं, वहाँ पर भी ऐसी दुर्दशा में जीने वाले लोग हैं।
वहाँ उल्टा ज़्यादा है।
मानसिक तनाव सेम है।
मानसिक तनाव भी, और सबसे बड़ी बात कि कुछ ही लोग हैं जो यहाँ शाही शाही ठाट ले रहे हैं, वहाँ भी कुछ ही लोग हैं जो शाही ठाट ले रहे हैं। यहाँ कोई बाहर से आता है उसको उन एरिया में थोड़ा ले जाया जाता है जो स्लम एरिया है यहाँ के।
हाँ वहाँ
तो ऐसे यहाँ से भी कोई जाता है उन स्लम एरिया में थोड़ा जाता है, वो तो बाहर की उन रोडों को देखता है जिन रोडों पर उनकी गाड़ी लेके जाती है। इसलिए वहाँ के भी स्लम एरियाज बहुत खतरनाक है। वहाँ भी जो है ना,
नहीं भैया सब कंट्रीज़ के तो नहीं है ना कुछ कंट्रीज़ के तो हर जगह बुक्स कुछ अच्छा अच्छा भी है ऐसा तो नहीं है।
कौन सा देश है मुझे बता दो, मैं उसका स्लम एरिया निकाल के दिखाता हूँ आपको।
कनाडा का निकालना।
हाँ निकाल दो।
जैसे कि वो आ, विदेश है तो विदेश में तो बहुत कम कम जन्म वाली आत्मा ही आएगी ना।
नहीं, वहाँ कोई भी नहीं
नहीं
मतलब हो सकता है।
आएगी, वहाँ भी सारे यहीं ही आएँगे, वो भी कहीं नहीं जाएँगे। हर एक देश के अंदर जहाँ एक तरफ सुख है, वहाँ दूसरे भी लोग हैं जिनके पास उन सुख सुविधाओं का दुरुपयोग होने के कारण वो नरक में जी रहे हैं। उनके पास साधन नहीं है, पैसा था परंतु उन्होंने अपने आप को नशे में बर्बाद कर दिया है। ठीक है ना, वो एरिया वहाँ भी है, क्योंकि अब उनको बाहर तो नहीं निकाल सकते ना, फेंक तो नहीं सकते ना।
हाँ नशे बर्बाद करने वाले हैं तो हम सिंगापुर गए थे वो एक ड्रिंक करके पड़ा हुआ था इंडियन था।
हाँ
मैंने कहा ले यहाँ आके भी वही काम कर।
वही काम कर रहा है, चाहे इंडियन हो चाहे कहीं का भी हो, मतलब हर जगह मतलब सुख नहीं है कहीं भी।
हाँ हाँ मतलब ऐसे बता
अब उनके पास चाहे कुछ भी है, अब चाहे चाइना हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे रशिया हो, कोई भी देश हो, है नहीं, बस दूर से दूर के ढोल सुहावने हैं जब तक कोई चीज़ दूर है। जब नज़दीक जाके देखेंगे तो सब,
भैया देखो एक कर्मों का अकाउंट देखो कैसा होता है।
हाँ
हमारे इधर एक बच्चा है वो मेंटली वो है और ना चल सकता है ना कुछ कर सकता है।
हम्म,
लेकिन जैसे कई बच्चे दुखी होते हैं ना, वो दुखी नहीं है बिल्कुल, खुश।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और लेकिन जो उसके पेरेंट्स हैं वो सारे दुखी है उससे।
हम्म हम्म। अब वो खुश रो, रोए कब तक रोए? और क्यों रोए?
नहीं उस उसको कुछ नहीं आता कि मेरे को ये है, मैं और बच्चे खेल रहे हैं मैं नहीं खेल सकता, उसको कुछ फील नहीं होता, खुश रहता है वो।
ऐसे ही होता है। क्योंकि ये हिसाब उनका है, उनके पेरेंट्स का है,
हाँ पे, उनकी फैमिली हाँ पेरेंट्स का वो दुखी है।
वो उनका हिसाब है, वो अपना पूरा कर रहे हैं। तो मतलब कहने का भाव ये है कि आधा कल्प बाद और धर्म वाले आते हैं। सतयुग त्रेता में दूसरे धर्म वाले होते ही नहीं। अभी तुम समझते हो आधा कल्प देवी देवता थे तो और कोई धर्म नहीं था, और कोई धर्म नहीं था। फिर त्रेता में राम राज्य हुआ तो इस्लामी बोधि नहीं थे। मनुष्य तो घोर अंधियारे में है, कह देते दुनिया की आयु लाखों वर्ष, इसलिए मनुष्य समझते हैं कलयुग तो अभी छोटा बच्चा है। तुम अभी समझते हो कलयुग की आयु पूरी हुई है, फिर सतयुग आएगा, इसलिए तुम आए हो बाप से स्वर्ग का वर्षा लेने। तुम सब स्वर्गवासी थे, बाप आते ही हैं स्वर्ग स्थापन करने, बाकी सब शांति धाम घर चले जाते हैं। फिर यहाँ आकर पाठधारी बनते हैं। शरीर बिगर तो आत्मा बोल ना सके, वहाँ शरीर ना होने कारण आत्मा शांत रहती है। उनको मूल वतन शांति धाम कहा जाता है, उनको मूल वतन शांति धाम कहा जाता है। ये बातें शास्त्रों में है नहीं, शास्त्र तो मनुष्यों ने बनाए हैं। सतयुग में ये होते ही नहीं, भक्ति ही नहीं करते हैं, इसलिए शास्त्रों की भी दरकार नहीं रहती। देवताएँ भक्ति करते नहीं, बाद में फिर देवताओं की भक्ति मनुष्य करते हैं। वे है ही देवताओं की दुनिया, ये है मनुष्यों की दुनिया। देवताओं का राज्य था, अब नहीं है। कोई को पता नहीं है कि कहाँ गए। इन लक्ष्मी नारायण की डिनेस्टी थी, ये नॉलेज अभी तुमको मिलती है और कोई मनुष्य में ये नॉलेज होती नहीं। बाप ही आकर मनुष्यों को ये नॉलेज देते हैं जिससे मनुष्य देवता बन जाते हैं। तुम यहाँ आते ही हो मनुष्य से देवता बनने। देवताएँ कभी अशुद्ध खान पान, बीड़ी आदि पीते नहीं। वे हैं देवताएँ, यहाँ है सब मनुष्य। ये वे पावन, ये पतित। बाप बैठ आत्मा से बात करते हैं, आत्मा ही सुनती है। इन आर्गन्स द्वारा शास्त्रों में ये बातें नहीं है। सतयुग में रावण होता ही नहीं, दुख का नाम नहीं, फिर धीरे धीरे दुख शुरू होता है। फिर तुम्हारे पास अथा धन रहता है। भक्ति मार्ग में तुम मंदिर बनाते हो, पहले पहले होता है सोमनाथ का मंदिर, बड़े बड़े हीरे जवाहरात थे, तुम्हारे पास उनकी कोई कीमत कर नहीं सकते। अब कोई उनकी कीमत नहीं कर सकते। मुख्य है सोमनाथ का मंदिर, परंतु राजाएँ तो सब अपने अपना मंदिर बनाते होंगे, क्योंकि उन्हों को पूजा करनी होती है, राजाओं को पूजा करनी होती है। पूजा पहले पहले होती है शिव की। सोमनाथ भी शिव को कहा जाता है। सोमनाथ अर्थात सोम रस पिलाने वाला, अमृत रस पिलाने वाला। ज्ञान अमृत है, ज्ञान अमृत है ना, तो बाप बैठ समझाते हैं, बाप को ही ट्रुथ कहा जाता है, गॉड इज ट्रुथ. बाप कहते हैं मैं ही आकर भारत को सचखंड बनाता हूं। तुम सभी देवताएँ कैसे बन सकते हो? तुम सभी देवताएँ कैसे बन सकते हो? वे भी तुमको सिखलाता हूं। शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा कार्य करते हैं, ब्रह्मा ही गाया गया, सॉरी ब्रह्मा हो गया सांवरा। कलयुग है ना, पतित एकदम सांवरा बन गया। क्यों? क्योंकि बहुत जन्मों के अंत में, अंत का भी ये जन्म, अंत का भी अंत का जन्म है एकदम। ये फिर गोरा बनेगा। अब ये सांवरा हो गया, ये फिर गोरा बनेगा। उसी के मुंह से कह रहे हैं, उसी को सुनने की भी हिम्मत है वैसे,
कर भी क्या सकते हैं,
कर नहीं सकता, क्या करे, सुनना पड़ेगा। हो गया है अब काला तो सच्चाई है।
सच्चाई है।
कृष्ण का चित्र भी गोरा और सांवरा है ना। म्यूजियम में बड़े अच्छे अच्छे चित्र हैं जिस पर तुम अच्छी रीति समझा सकते हो। ये जा तुम जानते हो, हम शांति धाम अपने घर जाते हैं, वहां के हम रहने वाले हैं, फिर यहाँ आकर पाठ बजाते हैं। बच्चों को पहले पहले तो यह निश्चय होना चाहिए कि ये कोई साधु संत आदि नहीं।
ये कोई साधु संत आदि नहीं पढ़ाते। ये तो सिंध का रहने वाला था, ये तो सिंध का रहने वाला था, परंतु इनमें जो प्रवेश कर बोलते हैं वो है ज्ञान का सागर। इनमें जो प्रवेश कर बोलते हैं वो है ज्ञान का सागर। उनको कोई नहीं जानता, उनको कोई नहीं जानता। कहते भी हैं ओ गॉड फादर, परंतु उनका नाम किसी को नहीं पता। हमें पता है उनका नाम शिव बाबा, रूप, देश,
शिव ज्योति बिंदु परमधाम
काल,
संगम
संगम। संगम युग पर वो आते हैं परम धाम से। हम सारे संसार की आत्माओं का ये कोई भी नहीं जानता, दुनिया में कोई भी नहीं जानता। फिर कह देते हैं, फिर कह देते हैं कहाँ है? सिकर बित्तर में, सब में सर्वव्यापी कर देते हैं। अरे परमात्मा कहाँ है? क्वेश्चन पूछ रहे हैं बाबा। अरे परमात्मा कहाँ है? कहेंगे वे तो घट घट के वासी हैं, सबके अंदर है। अब हर एक के घट घट में तो हर एक की आत्मा बैठी है। परमात्मा बाप को तो बुलाते हो कि पतित पावन आओ, फिर बैठी है तो बुलाते किसको? बाबा आकर हम पतितों को पावन बनाओ। तुम मुझे बुलाते हो ये धंधा, ये सेवा करने के लिए। हम छी छी को आकर शुद्ध बनाओ, इसलिए बुलाते हो ना, हम छी छी को आकर शुद्ध बनाओ। पतित दुनिया में हमको निमंत्रण देते हो। कहाँ निमंत्रण देते हैं? पतित दुनिया में हमको निमंत्रण देते हो। बाप तो पावन दुनिया देखते ही नहीं, देखते नहीं कैसी होती है। पतित दुनिया में ही तुम्हारी सेवा करने आए हैं। अब ये रावण राज्य विनाश हो जाएगा, बाकी तुम राजयोग सीखते हो, वहाँ जाकर राजाओं का राजा बनते हो। तुमको तो अनगिनत बार बनाया है, पहली बार नहीं, अनगिनत बार बनाया है। पहले पहले ब्राह्मण कुल प्रजापिता ब्रह्मा भी गाया हुआ है, गाया जाता है ना, जिसको एडम आदिदेव कहा जाता है। ये कोई को पता नहीं, ये कोई को भी पता नहीं। बहुत हैं जो आकर सुनकर फिर माया के वश हो जाते हैं।
पुण्य आत्मा बनते बनते फिर पाप आत्मा बन जाते हैं। माया बड़ी ज़बरदस्त है, सबको पाप आत्मा बना देती है। यहाँ कोई भी पवित्र पुण्य आत्मा है नहीं। यहाँ कोई भी पवित्र पुण्य आत्मा है नहीं। पवित्र आत्माएँ देवी देवताएँ ही थे। जब सभी पतित बन जाते हैं, तब बाप को बुलाते हैं। अभी है ही रावण राज्य। पतित दुनिया उन, इनको कहा ही जाता है कांटों का जंगल। सतयुग है garden of flowers. Mughal garden में कितने फ़र्स्ट क्लास अच्छे अच्छे फूल होते हैं। कहाँ होता है मुगल गार्डन?
दिल्ली में है शायद।
दिल्ली में दिल्ली में।
दिल्ली
राष्ट्रपति
अच्छा दिल्ली।
चंडीगढ़ में तो रोज गार्डन है।
में। आक के भी फूल मिलेंगे, परंतु उनके अंतर, उनका अंतर कोई नहीं समझता। शिव के ऊपर आक के फूल क्यों चढ़ाते हैं? ये भी बाप समझाते हैं। वो आग के फूल चढ़ाते हैं, समझते नहीं क्यों चढ़ा रहे हैं। मैं जब पढ़ाता हूँ तो उनमें कोई फ़र्स्ट क्लास फूल है, कोई मोती है क्या, कोई रतन जोत का, कोई आक के भी है। नंबरवार तो है ना। तो इनको कहा ही जाता है दुख धाम मृत्यु लोक, सतयुग है अमर लोक, नई दुनिया बनाने वाला है ही पाप। उनको ही नॉलेजफुल कहा जाता है, वो चैतन्य बीज रूप है, उनको ज्ञान का सागर कहा जाता है। ऐसे नहीं कि सबके अंदर को जानते हैं, अंतर्यामी है। ये मनुष्य झूठ बोलते हैं। अंतर्यामी जो कहते हैं ना, कहते मनुष्य झूठ बोलते हैं, मैं अंतर्यामी नहीं। बाकी ज्ञान का सागर ठीक है, वो मैं हूँ, पर तो मैं अंतर्यामी नहीं हूँ। मैं सबके अंदर की बैठ के जानूं तो बाबा का क्या हो जाएगा, दिमाग खराब हो जाएगा।
दिमाग है कहाँ?
अच्छा, दिमाग है ही नहीं, दिमाग तो शरीर में होता है, उसके पास शरीर ही नहीं है।
हाँ। शरीर शरीर है।
हमारे पास दिमाग है, शरीर मिला हुआ है।
हमारे नसें फटेंगे बाबा के नहीं फटेंगे।
तो मनुष्य झूठ बोलते हैं, बाकी ज्ञान सागर ठीक है। चैतन्य बीज रूप है, सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानते हैं, इसलिए ज्ञान का सागर कहा जाता है। सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान तुम बच्चों को दे रहे हैं। सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, ये चक्र फिरता ही रहता है। संगम पर दुनिया चेंज होती है, संगम पर दुनिया चेंज होती है। अभी तुम संगम पर खड़े हो और तुम राजयोगी हो। बाप बैठ पढ़ाते हैं, बाप के जो बच्चे बनते हैं वे राजयोग सीखते हैं। पहले पहले मुख्य बात ये है, पहले पहले मुख्य बात ये है समझने की। बाबा बाबा भी है, फिर सुप्रीम टीचर भी है, सुप्रीम फादर भी है। अभी तुमको शिव बाबा पढ़ाते हैं, ये तुम्हारा सतगुरु भी है। तुम सबको वापस ले जाएँगे, जिसको शिव की बारात कहा जाता है। सब भक्तों को भगवान पढ़ाकर क्या बनाते हैं? स्वर्गवासी बना देते हैं। ये बातें कोई शास्त्रों में नहीं है। शास्त्र तो इस दादा ने भी बहुत पढ़े हैं, बाप नहीं पढ़ता। बाप इन शास्त्रों को, बाप तो खुद सदगति दाता है, बाप तो खुद सदगति दाता है, उनको तो कोई शास्त्र पढ़ने की दरकार ही नहीं है। करके सिर्फ रेफर करते हैं, उनका रेफर देते हैं, रेफरेंस देते हैं, उसमें ये लिखा है, उसमें ये लिखा है। सो भी सिर्फ गीता को, सर्वशास्त्रमयी शिरोमणि गीता भगवान ने गाई है, परंतु भगवान किसको कहा जाता है ये भारतवासी नहीं जानते। अभी गीता में प्रश्न पूछा गया था, बहुत अच्छा प्रश्न बना है, उसको देखना। पंद्रहवें अध्याय के छह श्लोक जिसमें कल्प वृक्ष का जिक्र किया है और मैंने वर्ड बाय वर्ड उसका मीनिंग उसमें दिखाया है, बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन किया है।
वीडियो किस नाम से है क्या है ऐसा? क्वेश्चन किस नाम से?
कल्प वृक्ष गीता का अध्याय पंद्रहवां अभी दो तीन दिन पहले डाला है। मतलब छह श्लोक है, छह श्लोकों में कल्प वृक्ष का वर्णन उन्होंने, और उन्होंने जो वर्णन किया है उन्होंने अपने तरीके से गलत कर दिया, उसको मैंने वर्ड बाय वर्ड स्पष्ट किया है कि भी ऐसे। तो बहुत अच्छा लगा, क्योंकि क्वेश्चन पूछा कि पंद्रहवें अध्याय पर गीता पर ये श्लोक का जो है ना कल्प वृक्ष का बताओ। पढ़ते हैं भाई बहन, मतलब प्रश्न पूछते हैं, मैं पढ़ के भी मेरे को समझ में आया, वंडरफुल है। छह श्लोकों में कल्प वृक्ष का बहुत अच्छा वर्णन किया और हमारे ज्ञान के हिसाब से किया है।
और मतलब जबकि और उनको उन्होंने कैसे बेड़ा गर्क किया है वो आप देखेंगे तो समझ में आएगा।
बाबा गलत थोड़ा कह सब झूठ है भैया, सब झूठ है। बाबा ने कहा ना
झूठ भी मतलब व्याख्या करने वालों ने कर दिया।
हाँ हाँ जो भी है गलत ही मैंने मैसेज तो गलत ही है लोगों के पास। हर बात कड़ कड़ में भगवान है।
हम्म। मतलब बहुत अच्छा मुझे लगा बनाने पर कि मेरे को बच्चे जो है ना, बाबा के बच्चे बिज़ी कर देते हैं। अब इतना सारा काम दे देते मैं और क्या करूँगा समझ में जवाब देना मेरे लिए थक गया, थक रहा हूँ मतलब कैसे करूँ? ये घड़ी भी नहीं रुकती मेरी, आगे खड़ी है। परंतु भगवान किसको कहा जाता है ये भारतवासी नहीं जानते, ये भारतवासी नहीं जानते। सो भी सिर्फ गीता को भारतवासी इस बात को जानते नहीं। शंकर पार्टी वाले भी अपने क्वेश्चन दिन पर दिन भेजते जाते हैं, वो भी कम क्वेश्चन नहीं पूछते हैं बहुत ज़्यादा। और इधर ब्रह्मा कुमार भाई बहन कहते हैं तुम उन पर मत बनाओ, इससे उनकी एडवर्टाइजमेंट होती है। मैंने भी एडवर्टाइजमेंट क्या होती है, मैं बता रहा हूँ कि ये इनकी ये गलती है, ये गलती है। अब उन्होंने ना को बाबा की मुरलियों को कैसे तोड़ते हैं ना, डेट भी देते हैं और गलत को इंटरप्रेट ब्रैकेट में लिख करके अपनी बात बना देते हैं। मतलब ब्रैकेट को आम दुनिया नहीं समझ सकती, ब्रैकेट में उन्होंने अपनी तरफ से जोड़ा है, वो बाबा ने नहीं कहा है, मतलब वो इस बात को नहीं समझते। अब इस बात को कोई समझाने वाला वीडियो बनाए तो उनको समझ में आए। उन्होंने मतलब एकदम सारा कुछ मोड़ करके बीच में ब्रैकेट लगा करके वहां लिखा हुआ है, ब्रैकेट लगा करके शंकर मैं, अरे भाई तू कैसे हो गया, ठीक है नहीं, ब्रैकेट में लगा करके फरुखाबाद कैंपिल, ये उस जगह का जिक्र नहीं है, ये कैंपिल का जिक्र है। मतलब कहने का मतलब है कि जानबूझ करके जगह को घेर कर ना, यहाँ ये ब्रह्मा कुमारी गंदे हैं, हम अच्छे हैं, बाबा मुरली में हमारा जिक्र कर रहा है, उनका नहीं कर रहा। मतलब वो ये बताना चाहता है, अपनी तरफ से ब्रैकेट में लिख देता है। वो मुरली में तो है ही नहीं, ब्रैकेट में लिख दिया, मुरली में है ही नहीं, क्यों लिख दिया अभी तुमने ब्रैकेट में? अब बेचारे जो आम पढ़ने वाले हैं वो इसलिए भटक रहे हैं। ठीक है ना, शिवद्रोही मम दास कहावा, ऐसा है ना एक श्लोक है रामायण का, उसके ऊपर भी अपनी व्याख्या खुद कर रहा है कि वो मुझे पढ़ा, अच्छा वो क्वेश्चन भी खुद देता है ये, मतलब मैंने नोट किया जैसे, हाँ अच्छा आप बताओ, उसने कहा जी ये शिवद्रोही मम दास कहावा, उसे बोला नहीं जा रहा, तो फिर इसने पूरा बोल करके फिर इसकी व्याख्या करना शुरू कर दिया कि शिव और शंकर में तो अंतर है ही नहीं ना, मैं ही शिव हूँ, मैं ही शंकर हूँ, तो मेरा फिर वो दास कैसे बन सकता है, मुझे नहीं पा सकता वो।
मुझे नहीं पा सकता। अब वो सारे समझ रहे हैं कि ये शंकर है और वो शिव है, मुरली ठीक कह रही है, व्याख्या ये है इसकी, व्याख्या ही बदल दी। अपने आप को शंकर बना के बैठ गया, अपने आप को राम बना के बैठ गया है। अब राम भी है नहीं, शंकर भी है नहीं, ना राम है ना शंकर है, और दोनों बना के बैठा हुआ है वो। अब बेचारे भगत बच्चे हैं बाबा के, दुनिया के, वो टूट टूट करके उधर जा रहे हैं। पार्ट हर आत्मा का। अच्छा, वो भी वो भी मेरे पास ही भेजते हैं, और मैं देखता हूँ कि वो मेरा ही पेपर लेने के लिए सारे बैठे हुए हैं, यानी मैं कब पेपर में पास होऊंगा ये मुझे समझ में नहीं आता। सर्वशास्त्र शिरोमणि गीता भगवान ने गाई, परंतु भगवान किसको कहा जाता है ये भारतवासी नहीं जानते, भारतवासी नहीं जानते। बाप को सर्वव्यापी कह देते हैं तो वो जैसे डिफेम करते, वो जैसे क्या करते हैं, डिफेम करते हैं, बदनाम करते हैं, बाप की इंसल्ट करते हैं, इसलिए पतित बन जाते हैं। फिर पावन कौन बनाए? जिसको कित इतना डिफेम किया है वही आकर पावन बनाते हैं। कहते हैं मैं निष्काम सेवा करता हूं, तुमको विश्व का मालिक बनाता हूं, मैं नहीं बनता। स्वर्ग में मुझे याद भी नहीं करते हो। दुख में सेवन सब करे, सुख में करे ना कोई। इनको दुख का और सुख का खेल कहा जाता है। स्वर्ग में और कोई धर्म होता ही नहीं, ये सब आते ही बाद में है। क्रिश्चियन लोग खुद कहते हैं तीन हजार वर्ष पहले स्वर्ग था और कोई धर्म नहीं था। हम आत्माएं शांति धाम में थी, ये बातें कोई शास्त्र में नहीं। बाप इस ज्ञान से सदगति करते हैं, किसका नाम, जिसका नाम गीता रखा। बाबा आकर जिस ज्ञान से सदगति करते हैं उस ज्ञान का नाम क्या रखा है? गीता रखा है। बाप को बुलाते हैं, आकर यहां से स्वर्ग में ले चलो तो पुरानी दुनिया का विनाश हो जाएगा। नेचुरल कैलेमिटीज तूफान आएंगे बहुत जोर से। बाप आकर बेसमझ को समझदार बनाते हैं। बाप कहते हैं हमने तुमको इतना धन दिया था, अनगिनत धन था, फिर इतना सब कहाँ गंवाया? बेहद का बाप पूछते हैं कहाँ किया? क्वेश्चन मार्क। तुम इतने साल्वेंट कैसे बन गए?
आधा कल्प से धन गंवाते गंवाते तुम इंसॉल्वेंट बन पड़े हो। भारत जो सोने की चिड़िया था सो अब क्या बन गया है? फिर पतित पावन बाप आए हैं, राजयोग सिखा रहे हैं, वे है हठ योग और ये है राजयोग। ये राजयोग तो दोनों के लिए है। दोनों का मतलब? हम्म, हाँ, सिर्फ पुरुष के लिए नहीं, वो तो दुनिया में सिर्फ पुरुष जाते हैं योगा आसन करने, स्त्रियां बहुत कम जाती हैं, रेयर जाती हैं, परंतु उतना नहीं जितना पुरुष जाते हैं अपना योग सीखने के लिए। अब बाप कहते हैं पुरुषार्थ कर स्वर्ग का मालिक बनकर दिखाना है। इस पुरानी दुनिया का तो विनाश होना ही है, बाकी थोड़ा समय है, लड़ाइयां भी शुरू हो जाएंगी। एटॉमिक बम्स शुरू तब करेंगे जब तुम्हारी कर्मातीत अवस्था होगी और स्वर्ग में जाने लायक बनेंगे। तब तक बनाते रहेंगे, तब तक बाबा बनाते रहेंगे। बाप फिर भी बच्चों को कहते हैं, क्या कहेंगे? याद की यात्रा करते रहो, अपने चरित्र को सुधारते रहो, चढ़ती कला में आगे बढ़ते रहो। इसमें ही माया विघ्न डालती है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, देवता बनना है, इसलिए खान पान बड़ा शुद्ध रखना है, अशुद्धि को त्याग देना है। फर्स्ट क्लास फूल बनना है, स्वर्ग में जाने के लिए पूरा पूरा लायक बनना है, कर्मातीत अवस्था बनाने के लिए पुरुषार्थ करना है। वरदान, श्रेष्ठ कर्म द्वारा सिमरण योग्य बनने वाले योग युक्त युक्ति युक्त भाव। श्रेष्ठ कर्म द्वारा सिमरण योग्य बनने वाले योग युक्त युक्ति युक्त भाव। आपका एक एक कर्म जितना श्रेष्ठ होगा उतना ही श्रेष्ठ आत्माओं में सिमरण किए जाएंगे। भक्ति में नाम का सिमरण करते हैं, लेकिन यहाँ जो श्रेष्ठ आत्माएं हैं उनके गुणों और कर्मों का मिसाल बनाने के लिए सिमरण करते हैं। तो आप श्रेष्ठ कर्मों के आधार पर सिमरण योग्य बनते जाएंगे और आपके श्रेष्ठ कर्मों को और गुणों को सिमरण किया जाएगा।
इसके लिए योग युक्त बनो। योग युक्त बनने से हर संकल्प, शब्द व कर्म युक्ति युक्त अवश्य होगा। उनसे अयुक्त कर्म व संकल्प हो नहीं सकता और गलत कर्म जो युक्त ना हो, ठीक ना हो हो नहीं सकता। ये भी कनेक्शन है। स्लोगन, निमित्त और निर्माण चित्त। निमित्त बनो और निर्माण चित्त बनो, यही सच्चे सेवाधारी के लक्षण हैं। ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए विश्व में 140 देशों में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न हो या कोई बात स्पष्ट ना हो रही हो तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल व्हाट्सएप करें, फ़ोन नहीं। ओम शांति।